पुना में वकीली करती हूँ और पुना से ही हूँ, मैंने जनवरी 2018 में स्वास्त शिबित पुना मनन अश्रम में किया था, जिसमें मेरा अनुबर बहुत ही अच्छा रहा, मेरा चार दिनों में तीन किलो वजन कम हो गया, और मेरे पित और पचन के सारी बीमारिया निकल गए मुझे जीवन केसे जीना है, कहां मेरी गलतियां हो रही है, मुझे समझ में आया, उसके बाद में मेरे गुटने में दर्थ होने लगा, और मेरे गुटने का 10 डिग्री में बेंड हो गया गुटना, उसके वज़े से मुझे और्टोपेडिक डॉप्टर के पास जाना उसके बाद में मैंने होमियोपेथी लेना रिसाइड किया, होमियोपेथी में पेन थोड़ा कम हुआ, लेकिन घुटना वेसा ही बेंड रहा, और मुझे बहुत जादा नीद आने लग गई, उसके वज़े से मैं सोने लग गई, रेस्ट लेने के लिए कहा था मुझे, रेस अनन्द कुझ में आने का ठहराया, और उसके वज़े से मैं 16 सप्टेंबर को अनन्द कुझ में आई, यहाँ पर आने के बाद तो मेरा दिल खुश हो गया, हम लोग पूना जैसे पुलिश पुलिटिड जगा पे रहते हैं, और यहाँ पे एकदम स्वर्ग है, यहाँ का उसके बाद मैंने देखा कि यदि हम 100% अपना खुद का देते हैं, तो हमें 100% रिजल्ट मिलते हैं, हम लोग आदत लगे, कोई हंटर लेके हमारे पीछे होगा, तो ही हम वो सारा पालन करते हैं, लेकिन वो हम यह नहीं सोचते कि इतना टाइम, इतना पैसा निकाल के, इतनी वेदना लेके हम यहां रह रहे हैं, तो अपना 100% देना चाहिए, लेकिन 8 दिनों में मैंने एक बार भी शिवाबू चुकाया नहीं है, उसके वज़े से मेरा 6 किलो वजन कम हुआ, और मड़ पैक वगरा के वज़े से, मड़ की पटियों के वज़े से मेरे गुटने में दर तो बहुत कम हुआ, और घुटना भी थोड़ा सीधा हो गया है, थोड़ा सा बाकी है, वो नेक्स टाइम हो जाएगा, इसकी मुझे 100% गैरेंटी मेली है, सकारतमत वीचार हुए है, और मुझे लगता है कि बाहर जो एड करते हैं लोग ये सब चीजों की, उसमें उनके बा इस शिबीर का आनन्द दे ले और अपनी बीमारियों को दूर भगाए, प्लस अपना जीवन कैसे ही जीना है, वो मार्ग दरशन ले, धन्यवाद